क्यों Pakistan में सिक्योरिटी इदारों के ऊपर हमले बढ़ते जा रहे हैं? आ, दासू डैम जाने वाली चीनी इंजीनियरिंग की गाड़ी पर हमले के नतीजे में पांच चीनी इंजीनियर हलाक हो चुके हैं। इसी रोज़ नोशकी में एक खुफिया इदारे के ऊपर दस्ती बमलों से हमला किया गया है। इन्हीं दिनों तुरबत और ग्वादर में सिक्योरिटी फोर्सेस पर ऊपर तले हमले हुए हैं। आप इस सूरत हाल का कैसे हमारे नाजरीन को तबसरा देंगे?
देखिए, बात बड़ी सिंपल है कि Pakistan के सिक्योरिटी इदारों के तमाम तर दावों के बावजूद कि वो टेररिस्टों से निपट लेंगे, हमले बढ़ते चले जा रहे हैं। अब ये टेररिस्ट कौन है, ये भी एक वहाँ पे बड़ी ही जो मुबहिम सी लाइन है, वेग सी लाइन है। कहीं तो वो बलोच लिबरेशन आर्मी के लोग होते हैं इस तरह के हमलों के पीछे, कहीं टीटीपी वाले पीछे होते हैं। सम टाइम जैसे ये दासू डैम वाला वाक़या है, अभी गालबन दो ढाई साल पहले ये किसी तरह का वाक़या हुआ था जिसमें नौ चीनी इंजीनियर्स और कुछ पाकिस्तानी लोग भी थे, वो मारे गए। तो वो जो था हमला, उसके बाद भी एक हमला उसी इलाके में हुआ। पहले हमले के पीछे टीटीपी वालों ने कहा कि हम हैं, और Pakistan सिक्योरिटी फोर्सेस ने माना कि जी ये तहरीक तालिबान Pakistan के लोग हैं। एक हमले के पीछे वो बलोच ने कहा। अब बलोच तो मजहबी लोग नहीं हैं, उनका तो वो लिबरेशन का अपना एक नैरेटिव है। तो बहरहाल जो भी वहाँ पे ग्रुप्स हों, अब सूरत हाल Pakistan में ये है कि आए रोज़ कहीं ना कहीं पे सिक्योरिटी इदारों के लोगों पे हमले हो रहे हैं और ठीक से पता भी नहीं चलता कि किसके पीछे कौन है। जो हमारी इत्तलात हैं वो तो यहाँ तक हमें पता चलता है कि सम टाइम टीटीपी, बलोच ग्रुप्स ये भी आपस में एक दूसरों के साथ मिल के कुछ इस तरह की जो कॉमन दुश्मन, उनके लिए कॉमन दुश्मन Pakistan की रियासत है, Pakistan के सिक्योरिटी इदारे हैं। तो देखने वाली बात यह है कि Pakistan सिक्योरिटी इदारों के तमाम तर दावों के बावजूद ऐसा क्यों हो रहा है, और ख़ास तौर पर जो चीनी वहाँ पे काम कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक वो जो Pakistan economic China Pakistan CPEC economic corridor से है, वो क्यों इसका निशाना है।
तो ये बात तय है कि टीटीपी वाले हों या बलोच डिफरेंट ग्रुप्स हों, उनमें से किसी को भी China की वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट जो है वो पसंद नहीं है।
China प्रोजेक्ट जो है वो पसंद नहीं।
पसंद नहीं, उनको लगता है कि China वहाँ पे अपने पंजे गाड़ रहा है। अब आप देखिए जो Pakistan के मजहबी ग्रुप है जैसे टीटीपी, इनका तो मसला हो सकता है जी सिनकियांग में जो है वो मुसलमानों के साथ China जुल्म करता है, लेकिन बलोच लिबरेशन आर्मी या बलोच डिफरेंट जो ग्रुप्स हैं उनका तो ये मसला नहीं है। उनका मसला तो है कि भाई बलोचिस्तान की जो इंटेग्रिटी है वो पहले Pakistan की फ़ौज ने उसको दाव पे लगाया हुआ था, हमारी ज़मीन पे उन, उन्होंने कब्ज़ा किया हुआ है। अब उनका ये है कि चाइनीज़ भी यहाँ पे आन घुसे हैं, हम ज़रा चाइनीज़ को तो मारें ताकि ये तो यहाँ से भागें। और फ्रैंकली चाइनीज़ सारी सूरत हाल से काफ़ी डीमोरलाइज हुए हैं और वो वाकई भागने वाली सूरत में है। चाइनीज़ अब ये सोचते हैं कि भाई हम ये काम कैसे करेंगे। अब ये जो कल वाक़या हुआ है जिसमें पांच चाइनीज़ इंजीनियर मारे गए और गालबन एक ड्राइवर भी जो पाकिस्तानी था वो भी बेचारा उसमें मारा गया, तो ये भी उनके लिए डेवस्टेटिंग है कि भाई Pakistan की सिक्योरिटी एजेंसीज़ के इतने बड़े बड़े दावों के बावजूद और ख़ास तौर पर Pakistan आर्मी का ये दावा कि हम बड़ी बहुत बड़ी माइट हैं, तो ये हमला कोई एक दिन हो जाए दूसरे दिन हो जाए, ये तो ख़ुद Pakistan आर्मी के लोग चाइनीज़ सोचते होंगे ये तो ख़ुद महफूज नहीं है। इनके अपने वो जैसे ग्वादर में भी हमला हुआ, तुरबत में भी हमला हुआ और नोशकी में हमला हो गया, जो बताया जाता है कि खुफिया इदारे का कोई ऑफिस था, जो कि ज़ाहिर अगर खुफिया इदारे का ऑफिस था तो ज़्यादा इम्कान यही है कि आईएसआई का वहाँ पे ऑफिस होगा। तो जब वो निशाने पर हैं तो चाइनीज़ सोचते होंगे कि भाई हम तो फिर आफ्टर ऑल बाहर के हैं, इसीलिए वो Pakistan वाले बड़ा शोर मचा रहे हैं कि अब China की आहनी ताकत के साथ हम मिल के मुकाबला करेंगे। तो भाई अब आप मिल के मुकाबला अब करेंगे, ये तो कई सालों से जारी है, आप कुछ कर ही नहीं सके। तो मतलब ये किसको दिखावे के लिए ये स्टेटमेंट्स दे रहे हैं?
हाँ, ये ओवरनाइट प्रोजेक्ट तो नहीं है, ज़ाहिर है ये काम जो है वो
ओवरनाइट भी नहीं है, ये ये हो ही नहीं सकता, इनसे सिंपल सी बात ये है।
China is still a mighty power regardless.
नहीं नहीं, वो हो, होगा माइटी पावर, लेकिन Pakistan के अंदर अगर ये काबू पा सकते होते तो ये काबू पा लेते, तो नहीं काबू पा सके और बढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये हालात वहाँ पे बिगड़ रहे हैं।
बिगड़ चलिए अब इस तरफ आते हैं। ज़ाहिर है कि इस तमाम सूरत हाल से चीनी हुकूमत Pakistan से खुश नहीं, क्योंकि एक तो उनके लोग मर रहे हैं, दूसरे उनका पैसा भी डूब रहा है। तो आप इस मामले को कैसे देखेंगे?
देखिए, बिल्कुल जैसे मैंने अभी बात की कि चीनी हुकूमत बिलाशुबा खुश नहीं है दोनों हवालों से, कि ना तो उनके लोग Pakistan में उनको हिफाजत मुयस्सर है और जो मर्ज़ी ज़बानी दावे करते फिरें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, चूँकि हालात तो ख़राब हो रहे हैं। या तो ना हालात काबू में आ रहे हो, हालात तो ख़राब हो रहे हैं। दूसरा उनका पैसा भी, कहने को तो उन्होंने 62 या 65 बिलियन डॉलर प्लज किया था, लेकिन जो हमारी इत्तलात हैं वो 20-25 बिलियन डॉलर ही चाइनीज़ ने एक्चुअली लगाया है, उसके बाद हाथ खींच लिए हैं और तौबा कर ली है, चूँकि इमरान खान की गवर्नमेंट ने भी सी पैक को पैक किया था। फिर ये Pakistan की जो इत्तलात हैं, फ़ौजी जनता भी वैसे दिल से नहीं चाहती कि चाइनीज़ वहाँ पे अपने पंजे गाड़ें, शिकंजे वहाँ पे कसें, क्योंकि उसका नुकसान जो है वो Pakistan को बहरहाल बहुत खौफनाक है। क्योंकि चाइनीज़ के पंजे गाड़ने और शिकंजे कसने से होता ये है कि वो मतलब लीन पड़ जाती हैं, टेरिटरी क्लेम आ जाता है चाइनीज़ का, तो चाइनीज़ तो इससे कम बात नहीं करते। अब चाइनीज़ को ये लग रहा है कि चलिए हमने 25-30 बिलियन what ever number is जो हमने लगा दिया है, उसमें ठीक है चाइनीज़ कंपनियों को ही वो पेमेंट हुई है, वही लेकर गए हैं बहुत सारा पैसा, कुछ पाकिस्तानी खा गए, कुछ लग भी गया प्रोजेक्ट्स पे। लेकिन चाइनीज़ को ये भी लग रहा है कि ये जो सी पैक की सड़क है, यहाँ पे ट्रक तो कोई आ जा नहीं रहे, कोई भी दुनिया के जो हाईवेज़ होते हैं उनकी ख़ासतौर पर जो टोल्स हाईवेज़ होते हैं उनके ख़र्चे होते हैं,
यूटिलिटी का होना ज़रूरी।
अगर वहाँ पे ट्रैफिक ही नहीं है, अगर आप ट्रैफिक टैरिफ ही नहीं ले रहे, तो आप कैसे उसको वाइबल बनाएंगे? अच्छा, फिर चाइनीज़ का ये जो कोई प्लान था कि हम अपनी जो गुड्स हैं वो चीन से सिनकियांग से लेके सीधा ग्वादर आएंगे, तो वहाँ से वो चलिए हमारे ख़र्चे इस तरह पूरे हो जाएंगे, वो भी अमेरिका ने, बहुत सारे मुल्कों ने China के ऊपर अपनी जो है एक तरह से सख्तियाँ की हुई हैं, कोल्ड वार सी चल रही है। दूसरा, Pakistan के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा नहीं है। अभी आपने देखा पिछले दिनों ग्वादर में बारिश हुई, टेररिज्म तो एक तरफ रखी है, वो बारिश से पूरे का पूरा शहर डूब गया। अभी चाइनीज़ के ट्रक नहीं आ रहे सामान लेके सिनकियांग से, जो उनका ख्वाब था कि हम ये राहदारी इस्तेमाल करेंगे, ये जो हमने इस सड़क पे ही को 12-13 बिलियन डॉलर शायद लगा दिया है, तो इसको हम जाहिर है वो इसी तरह पैसे पूरे करेंगे ना। अब वो भी पूरे नहीं हो रहे। Pakistan भी इस पोजीशन में नहीं है कि चाइनीज़ कर्जे देने तो दूर की बात है, उसका इंटरेस्ट भी दे सके। तो चाइनीज़ भी महसूस करते हैं कि भाई हम किस जगह पे फंस गए, हमारे लोग भी यहाँ पे आ, मसाइल का शिकार हैं, मर भी रहे हैं, हमारा पैसा भी डूब रहा है और उसके निकलने का कोई इम्कान भी नहीं है। और ये जो इस्लामिक टेररिस्ट थे उनके सिनकियांग में उनको तंग करते थे, उससे ज़्यादा तो Pakistan में उनको तंग कर रहे हैं।
तो वो ये सोच रहे हैं कि हम किस जगह पे फंस गए हैं। और मैं आपको बताऊं, Pakistan की इस्टेब्लिशमेंट भी सोचती है कि चाइनीज़ फंसे अच्छा है, ताकि इसी तरह से चाइनीज़ भी यहाँ से भागें, क्योंकि उनको पता है हमारे पास तो पैसे नहीं है उनको पैसे देने के लिए, और ये प्रोजेक्ट चलने जोगा नहीं है, ये किस, किसी एंड पे नहीं पहुंचेगा। उनका तो सिर्फ इतना ख्वाहिश है Pakistan की इस्टेब्लिशमेंट की या वहाँ की जो पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट की कि भाई किसी न किसी बहानों से हम चाइनीज़ को उस प्रोजेक्ट में उलझाए रखें, कभी एक अरब आ जाएगा, कभी 500 मिलियन आ जाएगा, तो कुछ ना कुछ आता रहेगा, देंगे तो हम इनको नहीं। कभी कोई कर्जे की किस्त देनी हुई सूद की शक्ल में तो इधर उधर से पकड़ के एक की टोपी लेके दूसरे के सर पे टोपी दे देंगे, चलें इनको थोड़ा सा कर देंगे। तो ये दोनों एक दूसरे को ठीक ठाक धोखा दे रहे हैं दोनों मुल्क, और अल्टीमेटली इसमें चाइनीज़ ही मुंह की खाएंगे और जलील होके जाएंगे, क्योंकि Pakistan के पास उनको देने के लिए कुछ नहीं है।
आज के बिला तकल्लुफ़ शो में बिला तकल्लुफ़ तबसरों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो Tahir Gora और मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे टैग टीवी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पैट्रियन, पेपॉल या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.